हेलो फ्रेंड, आज का जो वीडियो है वो स्टेप बाय स्टेप स्टेज जो सस्ता है, ओनली फॉर उसमें पाटा का काम है और चार गो पिलर का, तो स्टेप बाय स्टेप स्टेज सस्ता है। तो सामने आप स्क्रीन पे फोटो देख रहे हैं, सामने जो स्क्रीन पे आप फोटो देखें सेम टू सेम यही काम अगर करना चाहते हैं, स्क्रीन पर जो फोटो आप देख रहे हैं सेम टू सेम आपको यही काम अगर करना है, यही काम करना चाहते हैं तो इसमें कितना क्वान्टिटी में आपको फूल लगेगा, फ्लावर कितना क्वान्टिटी में लेना है, कपड़ा कितना लेना है, इसमें जो हिटलॉन लगा है वो कैसे वो कितना कैसे लेना है, कितना में पड़ेगा, total A to Z detail. इसमें पाटा कितना बाय कितना का लगेगा, कै गो पाटा लगेगा, total A to Z detail मैं आपको दूंगा इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले, आप इसका साइज बताने से पहले हमें कमेंट आया था कि भैया आपका जो आवाज़ है थोड़ा लाउड नहीं है। मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि हम जो वीडियो बनाते हैं तो मेरा आवाज़ थोड़ा लाउड नहीं होता है, आवाज़ थोड़ा कम है, सो आप माइक ले लीजिए। तो मैं उन लोगों को कहना चाहूँगा कि जो जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ माइक से ही बनाता हूँ। देख लीजिए सामने में माइक है, ये देख रहे हैं ना, यही माइक से ही वीडियो मैं बनाता हूँ। मैं ईयरफोन से या डायरेक्ट मोबाइल से वीडियो नहीं बनाता। जो मैं जो भी वीडियो बना रहा हूँ अभी पर डे जो भी वीडियो बन रहा है या महीना दो महीना से माइक से ही वीडियो बनाता हूँ। फिर भी बोल रहे हैं, कमेंट आता है कि भैया आवाज़ कम आता है। तो मेरा रिक्वेस्ट है, देख लीजिए अगर आप लोगों के नज़र में कोई ऐसा माइक हो बढ़िया माइक तो मुझे कमेंट करें। और अगर मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दूंगा, वो व्हाट्सअप नंबर पे जो माइक का फ़ोटो होगा वो फ़ोटो थोड़ा भेज दीजिएगा नाम के साथ कि माइक का क्या नाम है और क्या प्राइस है उसका। तो मैं देखूंगा अगर इस माइक से आवाज़ नहीं सही से ढंग से अगर आ पाता है या लाउड आवाज़ नहीं आ पाता है तो मैं वही माइक पर लूँगा। अगर आप लोगों को दिक्कत होता है वीडियो देखने में, आवाज़ सुनने में, कि आवाज़ सही से आप समझ नहीं पाते हैं, ईयरफोन लगा कर कितना कमेंट भी आता है कि भैया हम ईयरफोन लगा करके वीडियो देखते हैं, जो जनरली आवाज़ आपका जो है बहुत कम आता है, इसलिए माइक चेंज कीजिए या तो माइक लीजिए। तो माइक तो हम लिए हुए ही, थी बोया का माइक रखे हुए हैं, इसका साढ़े सात सौ रुपया इसका रेट है। बोया का माइक है, मैं मैं आपको इसका दिखा भी देता हूँ कि बोया का माइक कैसा होता है। देखिए देख लीजिए फ्रेंड, यही माइक है, यही माइक हम लिए थे, करीब दो महीना पहले लिए हैं। इसी माइक से जो भी वीडियो बनता है सब इसी माइक से बनाते हैं, ठीक है ना। तो फिर भी हमको कमेंट आता है कि भैया मतलब आपका आवाज़ थोड़ा कम रहता है, आवाज़ थोड़ा लाउड कीजिए, ज़ोर से बोलिए, जो आप या तो माइक लीजिए। तो देख लीजिए अगर आप लोगों के पास कोई बढ़िया माइक का सजेशन हो तो सजेशन दीजिए, कमेंट कीजिए। मैं अपना व्हाट्सएप नंबर व्हाट्सअप नंबर दूंगा, उस पर आप माइक का फ़ोटो भेज दीजिएगा, तो वही माइक मैं देखूंगा, ले, ले, लेने का सोचूंगा। तो अब मैं आपका ज़्यादा समय न लेते हुए मैं वीडियो बनाना शुरू करता हूँ। सामने स्क्रीन पर तो आप फ़ोटो देख ही चुके हैं, उसका उसमें कैसा मतलब पाटा कितना बाय कितना का लेना है, पिलर कितना बाय कितना का लेना है, उसमें फ्लावर कितना लगेगा, कपड़ा के लिए कितना लगेगा, वो चीज़ कितना लगेगा, A to Z detail मैं आपको दूंगा। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर ये तो हुआ सामान का बात। और अगर ये वीडियो आपको देखना भी है तो ये वीडियो अपलोड है, पूरा डिटेल के साथ वीडियो भी अपलोड है। तो कमेंट अगर जिस जिस भाई को अगर ये वीडियो देखना है, इस तरह का काम समझना है कि कैसे काम किया जाता है, तो कमेंट कीजिए, मैं आपको वीडियो का लिंक भेज दूंगा, आप वहाँ से वीडियो देख करके काम को कर सकते हैं बड़ा आसानी से। तो वीडियो मैं शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले फिर आपको पिलर समझ लीजिए कि जो आप स्टेप बाय स्टेप का जो काम कीजिएगा तो उसमें आपको पिलर जो है कितना बाय कितना का लेना है और कितना पिलर लेना है। तो पिलर आपको सबसे पहले लेना है, उसमें चौदह फीट का दो गो बीम लेना है, क्योंकि सबसे लंबा जो बीम आप देख रहे होगा बीच सेंटर में जो लगा हुआ है, फोटो में आप देख चुके होंगे बीच सेंटर में जो बीम लगा हुआ है सबसे लंबा बीम है चौदह फीट का। तो चौदह फीट का बीम है, तो चौदह फीट का बीम आपको जिस तरह से पुराना है पुरा सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए कि आठ फीट का बीम हुआ, ये ये आठ फीट का बीम हुआ, ये मान लीजिए कि चलिए छः फीट का बीम हुआ, तो इसको जोड़ दीजिए, चौदह फीट पुर गया। तो बस चौदह फीट का आपको दो ठो बीम पुराना है। फोटो में जैसे आप देख रहे हैं पूरा स्क्रीन पे फोटो है, फोटो हम देख रहे हैं कि चौदह फीट का आपको दो ठो पुराना है और उसके ऊपर से चार फीट का एगो बीम देना है। तो बीम अब हो गया, बीम का बीम आपको इतना ही लेना है। चौदह फीट का दो गो बीम लेना है और चार फीट का एगो बीम लेना है। बीच सेंटर में जो है, अब बीच सेंटर में जो आप देख रहे होंगे कि कार्नेशन जो लगा हुआ है, पिंक कलर का कार्नेशन और वाइट कलर का कार्नेशन, वो हिटलॉन है। हिटलॉन जैसे कि हम आपको पहले भी वीडियो में दिखाए थे कि तीन बार तीन तीन छः का हिटलॉन आता है, तो तीन छः का हिटलॉन में वाइट और पिंक कार्नेशन को सिकला करके हल्का सा उसको उसमें घोप दीजिए, लगा दीजिए और उसको बी सेंटर में आपको लगा देना है। बात आप समझ गए। बी सेंटर में जो लगा हुआ है वो हिटलॉन में कार्नेशन लगा हुआ है, और बी सेंटर में भी चौदह फीट का दो गो बीम है, चार फीट का एगो बीम है। तो बीम का आप समझ गए। आपका पाटा जो लेना है तो पाटा का आप साइज समझ लीजिए, पाटा जो भी लेना है, पाटा आपको लेना है चौदह फीट का एगो लेना है। जैसे देख लीजिए चौदह फीट का पाटा लेना है, लेकिन इसमें सिस्टम क्या है तो मैं आपको दिखा दूँ। इसमें सिस्टम क्या है कि पाटा जो भी लीजिएगा वो तीन फीट का ही पाटा लेना है आपको। चार फीट का पाटा उसमें काम नहीं करेगा। चार फीट का पाटा अगर लेते हैं तो थोड़ा बेकार लगता है देखने में, इसलिए वीडियो में जो स्क्रीन पर जो फोटो देख रहे हैं उसमें टोटल का टोटल जो है तीन फीट का पाटा लगा हुआ है और दोनों साइड से जो है सिर्फ चार फीट का पाटा है। तो अगर आप तीन फीट का पाटा भी दे, देते हैं तो थोड़ा बेहतर लगेगा देखने में। टोटल का टोटल पाटा आपको तीन फीट रखना है और तीन फीट नहीं तो आप साढ़े तीन फीट भी रख सकते हैं। तीन फीट भी नहीं रख सकते, अगर साढ़े तीन फीट रख सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, देख लीजिए पाटा का चौड़ाई जो है, पाटा का चौड़ाई देख लीजिए, मैं आपको दिखा दूँ इंची टेप से नाप करके साढ़े तीन फीट आपको रखना है टोटल चौड़ाई।
सामने से देख लीजिए, सामने में देख रहे हैं आप, देख लीजिए, है ना, इसका चौड़ाई तीन फीट देख लिए। तो चौड़ाई आपको तीन फीट रखना है। अगर इस तरह का स्टेप बाय स्टेप अगर आपको काम करना है तो चौड़ाई तीन फीट रखिए, अगर नहीं तीन फीट नहीं रखना तो मैक्सिमम आपको साढ़े तीन फीट रखना पड़ेगा। देख लीजिए, जो भी आपको देखना समझना है समझ लीजिए। अगर आपको तीन फीट नहीं तो साढ़े तीन फीट मैक्सिमम रखिए। देखिए इसका जो चौड़ाई है, इसका साढ़े तीन फीट चौड़ाई है, देख लीजिए साढ़े तीन फीट है। तीन फीट ये हुआ, छः इंच यहाँ देख लिए हैं, देख रहे हैं ना। तो स्टेप बाय स्टेप जो भी आपको काम करना होगा, पाटा का अगर काम करना है स्टेप बाय स्टेप, तो आपको तीन फीट से साढ़े तीन फीट का चौड़ाई देना ही पड़ेगा। तो पाटा का आप सब समझ गए। बीस सेंटर में आपको चौदह बाय तीन लेना है, उसके बाद दोनों साइड से बारह बाय तीन लेना है। तीन रखिए या साढ़े तीन रखिए, जो आपको समझ में आवे वो आप रखिए, लेकिन चार फीट नहीं रखना है। चार फीट में थोड़ा मतलब थोड़ा अथी हो जाता है, मतलब थोड़ा बड़ा साइज आपको लग रहा है देखने में, इसलिए अगर इसको स्टेप बाय स्टेप जो भी काम होता है ना, तो वो तीन फीट में ही होता है या साढ़े तीन फीट में होता है, ये दो ही वो काम में होता है। तो मेरे पास तीन फीट का भी है और साढ़े तीन फीट का भी है। सामने देख रहे हैं पिंक कलर का जो कपड़ा लगा वो साढ़े तीन फीट का चौड़ाई है, और ये जो देख रहे हैं ये जो है तीन फीट का चौड़ाई है। तो जो आपको समझ में आए वो रखिए, तीन फीट भी रख सकते हैं। साढ़े मेरे तरफ से, हम अपने तरफ से करके आपको तीन फीट भी रखना है और साढ़े तीन फीट भी रखना है। जिस दोनों में से जिस पे भी काम कीजिएगा देखने में बेहतर ही लगेगा। तो आपको चौदह फीट का पाटा लेना है, चौदह फीट का पाटा लेना है आपको चौदह चौदह बाय तीन का। अगर चौदह फीट का सिंगल पाटा नहीं है आपके पास तो सात सात फीट का दो गो पाटा को जोड़िए। जैसे पिलर जोड़ा जाता है उसे पाटा को भी जोड़ा जाता है। अगर चौदह फीट का सिंगल पाटा आपके पास नहीं है तो सात सात फीट का दो गो पाटा जोड़िए, तो हो गया चौदह फीट का एगो पाटा। सिंगल एक ही एक ही पाटा रखना है आपको चौदह फीट का, चौदह बाय तीन का। उसके बाद दोनों साइड से बारह बाय तीन का रखना है। दोनों साइड से जो पाटा देख रहे हैं बारह बाय तीन का रहेगा। अगर बारह फीट का भी नहीं है सिंगल आपके पास तो उसको भी आप जोड़ करके रख सकते हैं। हम भी ऐसा ही करते हैं, मेरे पास भी बारह फीट का चौदह फीट का सिंगल पाटा नहीं है तो छः छः फीट का दो गो पाटा जोड़ते हैं और सात सात फीट का दो गो पाटा जोड़ करके उसको चौदह बारह बना देते हैं। तो आप समझ गए, चौदह फीट का एगो लेना है, चौदह बाई तीन का पाटा एगो, बारह बाई तीन का पाटा दो गो, दस बाई तीन का पाटा दो गो, आठ बाई तीन का पाटा दो गो, उसके बाद सात बाई तीन का पाटा दो गो। बात समझ गए? बात इतना समझ लीजिए कि सात बाय तीन का दो गो पाटा लेना है, आठ बाय तीन का दो गो पाटा लेना है, दस बाय तीन का दो गो पाटा लेना है, बारह बाय तीन का दो गो पाटा लेना है, और चौदह बाय तीन का एगो पाटा लेना है। ये पाटा का काम आप समझ गए हैं। बीम का समझ लीजिए, बीम का फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि चौदह बाय चौदह फीट का दो गो बीम लेना है, चौदह बाय दस इंची, इसका चौड़ाई दस इंची रहेगा, बीम का चौड़ाई दस इंची है। चौदह फीट का दो गो बीम लेना है आपको और चार फीट का एगो लेना है। चौदह फीट का दो गो बीम खड़ा होगा और चार फीट का बीम उसके ऊपर से उसके ऊपर से ऐसे इसके रखाएगा, जैसे कि आप फोटो में देख रहे हैं।
तो पाटा और पिलर इसका आप समझ गए हैं। आप आ जाइए आप डी पे, जैसे कि इसमें चार फीट का डी, चार गो डी लगा हुआ है, सामने देख रहे होंगे फोटो पे आप देख रहे हैं चार गो डी लगा हुआ है। तो पाटा अगर आप तीन फीट का देते हैं, मेरे बात को आप समझ लीजिएगा, पाटा अगर तीन फीट का देते हैं तो डी भी आपको तीन फीट का ही देना होगा, ठीक है, समझ लीजिए। जैसे कि डी रखा हुआ है ना, यहाँ पर हर तरह का डी है, तीन फीट का भी डी है, साढ़े तीन फीट का भी डी है और चार फीट का भी डी है। तो अगर पाटा अगर तीन फीट का देते हैं तो डी भी आपको तीन फीट का रखने रखना पड़ेगा। पाटा अगर साढ़े तीन फीट का देते हैं तो डी भी आपको साढ़े तीन फीट का रखना पड़ेगा। अगर पाटा चार फीट का, चार फीट का तो लगेगा नहीं, लेकिन फिर भी अगर पाटा अगर चार फीट का ही देना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हम सामान ना बनवावे, तो पाटा अगर चार फीट में ही काम करना चाहते हैं तो डी भी आपको चार फीट का ही देना पड़ेगा, वो भी चार पीस, चार गो डी लगा हुआ है, समझ गए। तो डी का भी आप समझ गए कि आपको चार गो डी लगेगा, जो भी पाटा लगाइए तीन फीट का, साढ़े तीन फीट का या चार फीट का। आप सामने में देख रहे हैं टोटल डी रखा हुआ है। उसके बाद आप आ जाइए, इसमें जो हिटलॉन लगा हुआ है, हिटलॉन मैं आपको दिखा देता हूँ, देख लीजिए ये हिटलॉन हुआ, देख रहे हैं ना, हिटलॉन लगा हुआ है, हिटलॉन इस, इस तरह का हिटलॉन इस पर लगा हुआ है। तो हिटलॉन आपको जो वो लेना है वो ले सकते हैं। अगर हिटलॉन आपको नहीं है, आपके पास अवेलेबल नहीं है या उधर नहीं मिलता है तो हमको कमेंट कीजिए, मैं उसका नंबर आपको दे दूंगा। उन नंबर से आप बात करके या तो कटवा सकते हैं या उससे खरीद सकते हैं। ऊपर में जो पाटा के ऊपर में जितना भी वाइट वाइट लगा हुआ है जो देख रहे हैं आप, वो टोटल का टोटल हिटलॉन ही लगा हुआ है, समझ गए ना। तो आप समझ गए कि अब कैसे आपको क्या करना है। उसके बाद हिटलॉन का मैं फिर से आपको बता दूं कि अगर हिटलॉन आपके पास नहीं है या आप जहां से बिलोंग करते हैं, आप जहां से रहते हैं वहां हिटलॉन का व्यवस्था नहीं है, तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपको नंबर हिटलॉन वाला का नंबर दे दूंगा, आप उनसे कटवा भी सकते हैं। और आपको कटवाना है तो कटवा सकते हैं, और नहीं अगर आप डायरेक्ट आपको ख़रीदना है तो आप उससे ख़रीद भी सकते हैं। तो ये हो गया आपका हिटलॉन का हो गया। अब बीच सेंटर में जो राउंड देख रहे हैं कि लगा हुआ है, इसमें पिलर जो चौदह फीट का जो पिलर है, चौदह फीट का पिलर में जो राउंड राउंड जो आप देख रहे हैं लगा हुआ है गोलका, तो गोलका के गोलका को करने के लिए जो है चार फीट का दो गो डी आप रखिए, चार फीट का दो गो डी रखिए और दो गो डी को जोड़ करके राउंड बना दीजिए। लेकिन एक बात ध्यान रखना है कि डी अगर इसको राउंड बनाना है तो चार फीट के ही डी से राउंड बनेगा। अगर छोटा, अगर डी तीन फीट का डी से राउंड बनाते हैं तो छोटा पड़ जाएगा। इस कारण जो है आपको चार फीट के डी से ही दो गो डी को जोड़ करके उसको राउंड बना दीजिए। और बस उसी में कपड़ा लगा करके उसको गार्डन करके, जैसे गार्डन किया गया है ओनली फॉर कार्नेशन का गार्डन है वाइट पीला का। और ये ये भी चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि डेकोरेशन में जो भी काम है वाइट पीला का ही काम है, कपड़ा हो चाहे फ्लावर हो।
कपड़ा हो या चाहे फ्लावर हो, जो भी लगा हुआ है वाइट पीला का ही लगा हुआ है। अगर वाइट पीला पे ही काम करते हैं तो थोड़ा बेहतर लगता है देखने में, समझ गए ना। इसलिए आप समझ गए, बीच में राउंड में जो लगा हुआ है, बीच राउंड में जो गोल बना हुआ है वो चार चार फीट का दो गो डी बांधिए, आपका राउंड बन के तैयार हो जाएगा। आप आ जाइए आप कपड़ा पे। आप कपड़ा पे आ जाइए तो जैसे देख लीजिए कि पाटा में कपड़ा लगा हुआ है सामने, आप देख रहे हैं ना, ये रोटो कपड़ा होता है, इसका रोटो कपड़ा नाम हुआ ये रोटो कपड़ा हुआ। तो इस तरह का कपड़ा पाटा में लगा हुआ है। हाफ डी में जो कपड़ा लगा हुआ है उसको पानी पानी बोला जाता है कपड़ा को, वो कपड़ा को पानी पानी बोला जाता है। इस तरह का अगर कपड़ा आप लेना चाहते हैं तो आपको तीन दूना छः पीस यानी कि छः बंडल, तीस तीस फल का जो एक बंडल आता है, तीस तीस फल का बंडल आएगा जो ग्यारह साढ़े ग्यारह रुपये आपको मिलेगा। ये दरभंगा का रेट है, ये दरभंगा का रेट हुआ कपड़ा का, ग्यारह ग्यारह से साढ़े ग्यारह रुपये फोल्ट मिलता है, जो कि आपको तीस फोल्ट का तीन सौ तीस रुपया, तीन सौ तीस रुपया के आसपास पड़ता है। तो आप चार गो से पाँच गो ले लीजिए, लमसम पाँच गो, चार गो से पाँच गो, छः गो लमसम ले रख, रख सकते हैं आप, छः फोल्ट आप रख सकते हैं, मतलब तीस तीस फोल्ट का छः गो बंडल रख लीजिए ये रोटो कपड़ा का। तो आपका एक पाटा में और पिलर में, ये दोनों में आपका काम आ जाएगा, पाटा पिलर दोनों में आपका काम आ जाएगा। लेकिन कपड़ा भी जो लेना है वही लेना है। देख लीजिए इसमें भी वाइट तो क्रीम कलर का आ, पीला, क्रीम और पीला कपड़ा लगा हुआ है, और फ्लावर भी वही लगा हुआ है, वाइट और पीला, और कपड़ा लगा हुआ है क्रीम और पीला, तो कॉम्बिनेशन है इसका। उसके बाद आपको मनी प्लांट रखना है। मनी प्लांट आपको दो पैकेट रख लीजिए, बारह पीस, एक एक पैकेट में बारह पीस आता है। मनी प्लांट आप दो पीस रखिए, एक पैकेट में आपको बारह पीस मिलेगा, जिसका रेट है इसका तीन सौ तीस रुपया, साढ़े तीन सौ रुपया। ये भी दरभंगा का रेट है। बारह दूना चौबीस को आपको मनी प्लांट लग जाएगा, बारह दूना चौबीस का मनी प्लांट लग जाएगा। कपड़ा के बारे में आप समझ चुके हैं, कपड़ा आपको पाँच से छः बंडल रखना है तीस तीस फुट का। मनी प्लांट आपको दो पैकेट रखना है, बारह दूना चौबीस पीस, एक पैकेट में बारह पीस आता है। इसका रेट भी मैंने आपको बता दिया, दरभंगा का रेट है इसका तीन साढ़े तीन सौ से तीन सौ रुपया। और कपड़ा का भी मैंने आपको रेट बता दिया कि ग्यारह से साढ़े ग्यारह रुपये फोल्ट यहाँ मिलता है दरभंगा में। आप पानी पानी कपड़ा पे आ जाइए, देख लीजिए पानी पानी जो कपड़ा है आपको भी पानी पानी कपड़ा भी वही लेना है, वाइट पीला, देख रहे हैं ना, यही कपड़ा है, देख लीजिए यही कपड़ा आपको लेना है। वाइट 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 पीला लेना है या या वाइट क्रीम लेना है, कपड़ा में जो भी रखे वाइट क्रीम या वाइट पीला। तो ये जो है आपको दस रुपये फोल्ट मिलेगा, ये भी फोल्ट के हिसाब से ही मिलता है। तो ये भी आपको दस रुपये फोल्ट मिलेगा। जो आपको ये अगर दूसरा फोल्ट आपको लेना है कपड़ा, एक सौ फोल्ट, सौ फोल्ट लेना है पीला, सौ फोल्ट लेना है वाइट, तो दो हज़ार आपका फोल्ट हो गया, कपड़ा का दो हज़ार हो गया ये।
समझ गए ना। कपड़ा का आपका ये दो हज़ार आपका कपड़ा का हो गया। तो समझ गए कपड़ा का पानी पानी जो कपड़ा लगा हुआ है चार गो डी में, तो इसमें आपको दो सौ फोल्ट ले लीजिए ताकि आपको जो बचेगा तो आगे भी आपको काम आएगा। जरूरी नहीं है कि अगर दो सौ फोल्ट कपड़ा लेते हैं तो दो सौ के दो सौ फोल्ट आपको यही डेकोरेशन में लग जाएगा। कपड़ा बचे बचेगा भी तो बचेगा तो अगला डेकोरेशन में भी आपको काम आ जाएगा, क्योंकि ये सब कपड़ा बर्बाद होता नहीं है। अगर सही से रखिएगा तो बर्बाद होगा नहीं। तो कपड़ा पे आप आ गए, कपड़ा आप समझ ही गए। आप आ जाइए आप फ्लावर पे, फ्लावर पे आ जाइए तो फ्लावर जैसे कि फ्लावर देख लीजिए, ऑर्किड हुआ ये अठारह रुपये पर पीस है, ये दरभंगा का ऑर्किड का रेट है ये, देख रहे हैं ना, ये ऑर्किड है, दरभंगा का रेट है ये पर अठारह रुपये पर पीस दरभंगा का रेट हुआ ये। तो ऑर्किड अगर आपको रखना है तो ऑर्किड जो है डेढ़ सौ पीला डेढ़ सौ वाइट, तीन सौ पीस ऑर्किड रखिए। ऑर्किड थोड़ा महंगा है, तीन सौ पीस थोड़ा ऑर्किड रखिए, डेढ़ सौ वाइट रखिएगा, डेढ़ सौ पीला रखिएगा। ऑर्किड आपको तीन सौ पीस रखना है। उसका इसका कार्नेशन जो है, कार्नेशन भी पीला वाइट लगा हुआ है, टोटल का टोटल पीला वाइट देख लीजिए। कार्नेशन भी ये पीला वाइट है, चार पत्ती में है ये, इसमें भी पत्ती आता है, चार पत्ती पाँच पत्ती, ठीक है ना। तो चार पत्ती है ये। ये आपको जो है यहाँ का रेट है ये तीन सौ दो सौ चालीस पीस का तीन सौ अस्सी रुपया पड़ता है। इस चीज़ को भी ध्यान रखना है आपको कि इसका जो रेट है दो सौ चालीस पीस का तीन सौ अस्सी रुपया पड़ता है ऑर्किड कार्नेशन का, चार पत्ती चार पत्ती कार्नेशन का। चार पत्ती कार्नेशन है, पाँच पत्ती भी कार्नेशन आता है, लेकिन पाँच पत्ती थोड़ा महंगा पड़ेगा। तो चार पत्ती लीजिए ये दो सौ चालीस पीस का तीन सौ अस्सी रुपया। तो आप समझ लीजिए कार्नेशन आपको कम से कम जो है पाँच सौ से या हज़ार पीस मोटा मोटी मान के चलिए, हज़ार पीस रख लीजिएगा। अगर हज़ार पीस रखते हैं तो थोड़ा अगर बचता है तो आप ही को काम आएगा, सब बर्बाद सब ही बर्बाद नहीं होता है। कम कम हो जाने से अच्छा है कि हल्का सा बढ़ा करके ही ले लीजिए ताकि कमे नहीं साइड पे। एक हज़ार कंडीशन रख लीजिए और तीन सौ पीस ऑर्किड रख लीजिए। पाँच सौ पीला कंडीशन रखना है, पाँच सौ वाइट कंडीशन रखना है, डेढ़ सौ पीला ऑर्किड और डेढ़ सौ वाइट ऑर्किड। सब समझ गए आप, कपड़ा कितना लेना है, फ्लावर कितना लेना है, पाटा कितना बाय कितना का है, पिलर कितना बाय कितना का है, हिटलॉन जो आपको लेना है, हिटलॉन आपको कितना कैसे लेना है। अगर हिटलॉन है तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, अगर हिटलॉन आपके पास अब आपके पास या आपके जहां आपसे आप रहते हैं वहां अगर आपके पास हिटलॉन है तो वहां से खरीदिए, अगर नहीं तो हमको कमेंट कीजिए, मैं आपको उसका नंबर दूंगा, आप वहां से ख़रीद सकते हैं। अब आ जाइए आप ओसी पे, अब ओसिस पे आ जाइए जिस पे आप फ्लावर का काम कीजिएगा, इसको ओसिस कहा जाता है। देख लीजिए जाली लगा हुआ है, देख रहे ना, यही ओसिस हुआ।
अब आ जाइए ओसिस पे। तो ओसिस जो है आपको कम से कम एक से डेढ़ पेटी लेना है। मान के चलिए दो पेटी मान के चलिए, तीन सौ तीस रुपया इसका एक पेटी का दाम है। ओसिस जो अब है ये तीन सौ तीस रुपया एक पेटी का दाम हुआ ही। तो तीन दूना छः, छः सौ साठ रुपया उसी का लग गया। और इसमें जो जाली जो लगा हुआ है, जाली जो देख रहे हैं लगा हुआ, तो जाली का रेट है साढ़े चार सौ रुपया। एगो जाली आपको साढ़े चार सौ रुपया पड़ेगा, जिसमें एगो जाली में आपको तीन पेटी ओसी लगता है। क्योंकि जाली उसी में जाली लगाना जरूरी है, जाली नहीं लगाइएगा तो उसी काम नहीं काम नहीं करेगा, इसलिए उसी में जाली लगाना जरूरी है। इसलिए जो समझ गया आप, तो आपको दो पेटी दो पेटी आपको ओसिस जाली सॉरी दो पेटी आपको ओसिस लेना है और एक पेटी जाली, एक पेटी जाली लेना है, एक बंडल जाली। बस उसी को जाली में लगा लीजिए। अगर ओसिस आपको नहीं लगाने आता है, ये भी आप देख लीजिए कोई प्लस पॉइंट है। अगर ओसिस में जाली आपको नहीं लगाने आता है तो मुझे कमेंट कीजिए, इसका भी वीडियो यूट्यूब पे अपलोड है कि जाली में ओसिस कैसे लगावे, इसका भी वीडियो यूट्यूब पे अपलोड है, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं कि जाली में ओसिस कैसे लगता है, वहाँ से सीख सकते हैं। अगर नहीं लगाने आता तो कमेंट कीजिए, मैं आपका लिंक भेज दूंगा इस वीडियो का, आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं। अब देख लीजिए सबसे ऊपर जो फ्रेंड देख रहे हैं कि दिल लगा हुआ है, सबसे ऊपर दो ठो दिल लगा हुआ होगा। आप डेकोरेशन में देख रहे होंगे कि सबसे ऊपर जो है दो ठो दिल लगल है, तो दिल देख लीजिए कौन सा दिल है, ये देख लीजिए यही दिल है, सामने देख रहे हैं ना दिल बना हुआ है, दिल का आकार है ये, ये दिल है, चार बाय चार का दिल आता है, बनता है ये। तो दो गो दिल आपको बना लेना है, ठीक है। इस तरह का दो गो दिल आपको बनाना, चार बाय चार का दो गो दिल आता है, ठीक है ना। तो दो गो दिल आप बना बना लीजिएगा तो आपका जो है काम, इस तरह का जो काम आप देख रहे हैं स्क्रीन पर जो आप फोटो देखे हैं, उस तरह का काम आपको आराम से निकल जाएगा। तो, तो आप समझ गए। उसके बाद में हमसे एक तो गलती हो गया था कि इसमें जो हाफ डी जो है ना चार गो नहीं छः गो लगा हुआ है, तो आपको हाफ डी जो है छः गो रखना है। तीन फीट का पाटा रखिएगा तो तीन फीट का छः गो डी, अगर साढ़े तीन फीट का पाटा रखिएगा तो साढ़े तीन फीट का छः गो डी। तो आप समझ गए, छः गो डी रखना है। तो आप पूरा टोटल का टोटल आप समझ गए कि कितना बाय कितना का क्या रखना है रखना है। दिल आपको दिल आपको मैंने आपको दिखाई दिया कि दो जो दिल जो लगा हुआ है, सबसे ऊपर में दिल दो छोटे लगा हुआ है, तो दो ठो दिल आप सामने में देख ले, इस तरह का दिल है ये, देख रहे हैं ना, ये तरह इसी तरह का दिल आपको रखना है। दो ठो दिल चार बाय चार का दिल हुआ ही। किसी भी आप वेल्डर के दुकान में जाइएगा तो बोलिएगा तो बना देगा ये, चार बाय चार का दो दिल आता है। तो फ्रेंड मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।